So hey guys, SBI bank के तरफ से बहुत ही बड़ी गुड न्यूज निकल कर आ रही है। कोविड को ध्यान में रखते हुए बैंक ने ये इनिशिएटिव लिया है। इस वीडियो में मैं डिटेल में कवर करूंगा, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So update मैं आपको बैंक के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से दिखाऊंगा, सो that कोई भी फेक वाली बात ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसबीआई ने एक बैनर पोस्ट किया है, हम लोग डिटेल में समझते हैं। यहां बोला जा रहा है कि revise limit for cash withdrawal at non home branches for P segment customers. Simple C language में समझेंगे, आपने जिस भी ब्रांच में जाकर अकाउंट ओपन किया है वो आपका होम ब्रांच होता है, लेकिन अगर आप अपने होम ब्रांच को छोड़कर एसबीआई के किसी भी ब्रांच में ट्रांजैक्शंस करेंगे तो वो आपका नॉन होम ब्रांच होगा। तो नॉन होम ब्रांच में ट्रांजैक्शंस करने के लिमिट को अब यहाँ पे इंक्रीज कर दिया गया है। चलिए हम लोग और अच्छे से डिटेल में समझते हैं कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस को इंक्रीज किया गया है। सबसे पहला है cash withdrawal for self using withdrawal form accompanied by saving bank passbook per day limit 25,000। मतलब अगर आप अपने ब्रांच को छोड़कर किसी भी एसबीआई के ब्रांच में चले जाओ, वहां पे जो विड्रॉल फॉर्म होता है उसे भरकर अगर आप कैश विड्रॉ करोगे तो आपको 25,000 एक दिन में विड्रॉ करने को दिया जाएगा, यानी कि 25,000 का लिमिट आपको मिल जाएगा। तो बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। दूसरा यहाँ पे बताया है कि cash withdrawal by self using cheque per day limit 1 lakh rupees. मतलब आप सभी लोग पता है कि आप अपने चेक से भी सेल्फ लिख करके कैश विड्रॉ कर सकते हैं। तो अगर आप नॉन होम ब्रांच में भी जाके सेल्फ लिख करके चेक से कैश विड्रॉ करेंगे तो एक दिन का लिमिट अब आपको 1 लाख रुपया मिल जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया है, आराम से किसी भी ब्रांच में जाके 1 लाख रुपया आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। तीसरा है कि cash withdrawal by third party 50,000 per day limit only using cheque. अब यहाँ पे थर्ड पार्टी कौन है? थर्ड पार्टी का मतलब हुआ कि आपने किसी को चेक इशू किया, ठीक है, मान के चलो कि आप अपने किसी भी फैमिली रिलेटिव को एक चेक लिख करके देते हैं कि जाइए और कैश विड्रॉ कर लीजिए, तो वो थर्ड पार्टी हो गया। तो थर्ड पार्टी भी नॉन होम ब्रांच में जाके कैश विड्रॉ कर सकता है, जिसमें उसको डेली लिमिट 50,000 रुपीज का मिल जाएगा। तो ये तीन अपडेट है जो कि एसबीआई ने यहाँ पे पोस्ट किया है, बहुत ही बढ़िया है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। कुछ यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन होंगे, चलिए हम लोग वो भी देख लेते हैं। यहां बोला जा रहा है कि the revise ceilings are valid up to thirtieth nine two thousand twenty one, मतलब 30 सितंबर 2021 तक ही ये लागू रहेगा। तो अभी आपका चल रहा मई, तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, सिर्फ 4 महीने की ही बात है। 4 महीने तक आपको ये रिलीफ दिया गया है, आप नॉन होम ब्रांच में जाकर के यहाँ पे ये सभी कैश विड्रॉ सिस्टम कर सकते हैं। यहाँ पे एक और टर्म्स एंड कंडीशन है, no cash payment to third parties पे withdrawal form will be allowed. मतलब अगर कोई थर्ड पार्टी विड्रॉल फॉर्म भर के कैश निकालना चाहेगा तो वो यहाँ पे नहीं कर सकता, ये टर्म्स एंड कंडीशन है। मतलब जो आप सेल्फ है वो आपको प्रेजेंट यहाँ पे होना पड़ेगा। तीसरा है कि KYC of the third parties to be submitted, मतलब अगर आपने किसी को चेक इश्यू किया है तो वो थर्ड पार्टी है, तो जब भी वो कैश विड्रॉ करने जाएगा तो उसे केवाईसी डॉक्यूमेंट भी एक बार देना पड़ेगा। तो ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे, लेकिन यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपडेट है। आप लोग प्लीज कमेंट करके बताएंगे कि आपको कैसा लगा अपडेट, बहुत ही अच्छा लगा, और वीडियो को प्लीज एक बार लाइक कर दीजिएगा।
रिक्वेस्ट करेंगे इस वीडियो को प्लीज शेयर करिए, क्योंकि चार महीने की बात है, अभी कोविड का सिचुएशन है, हो सकता है लोग होम ब्रांच में नहीं कर पा रहे हैं, सामने नॉन होम ब्रांच होगा तो वो लोग कैश विड्रॉ वगैरह कर सकते हैं। तो प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लोगों का काफी यहाँ पे हेल्प हो जाएगा। और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या आप कैश विड्रॉ करने के लिए एटीएम का यूज करते हैं या विड्रॉल फॉर्म का यूज करते हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये थी आज की वीडियो, वीडियो हेल्पफुल लगा लाइक करके ही जाएगा। मिलते हैं वीडियो साथ, तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.